iOS 17.1 का अपडेट आज आ गया है। iPhone XS, XS Max, iPhone XR और उसके ऊपर वाले जितने भी फोन है, चाहे 15 हो, 15 प्रो हो, आईफोन SE का सेकंड जनरेशन और उसके ऊपर वाला जो मॉडल है, उन सब के अंदर आपको ये वाला जो अपडेट है मिल जाएगा। काफी बड़ा अपडेट है और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्या यहाँ पे नया मिल रहा है, क्या बग फिक्सेस हैं और क्या आपको इंस्टॉल करना चाहिए या फिर नहीं। सबसे पहले चेक कर लेते हैं स्टोरेज। अपडेट से पहले जो स्टोरेज है अगर उसकी बात करें तो हमारे पास है 324 GB of available storage. iOS 17.0.3 के ऊपर है मेरा फोन। अब अपडेट के बाद जो अवेलेबल स्पेस हमारे पास है वो है 325 GB, तो एक जीबी एक्स्ट्रा आपको यहाँ पे मिल रही है। और अभी आप वर्जन देखोगे तो आप देख सकते हो iOS 17.1। तो मेरे पास जो स्टोरेज है वो बढ़ गई है पहले के कंपैरिजन में, तो एक ये अच्छी चीज है iOS 17.1 के बारे में। और काफी लोग ऐसा भी कह रहे हैं कि iOS 17.1 एक्चुअल में iOS 17 है, क्योंकि काफी सारे फीचर जो मिसिंग थे वो इसके अंदर अब आ गए हैं। जर्नल ऐप जो है वो अभी भी हमें इसके अंदर नहीं मिल रही है। सबसे पहले बात कर लेते हैं क्या क्या नया मिल रहा है iOS 17.1 के अंदर। सबसे पहला फीचर iOS 17.1 का जो है काफी लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, वो है यहाँ पे जो एयर ड्रॉप ओवर इंटरनेट वाला फीचर हमें पहले नहीं मिल रहा था वो अब मिल रहा है। यानी कि अब अगर आप कोई भी चीज़ सेंड करना चाहते हो एयर ड्रॉप यूज़ करते हुए, तो अब आप अपने सेलुलर डेटा को यूज़ कर कर उस डेटा को ट्रांसफर कर सकते हो, रिसीव भी कर सकते हो। ये जो फीचर है पहले नहीं मिल रहा था, अब ये फीचर आ गया है एयर ड्रॉप ओवर इंटरनेट वाला, तो काफी अच्छी चीज होने वाली है। इसके बाद दूसरा जो फीचर है उसके लिए चलते हैं सेटिंग्स में, और यहाँ पे सेटिंग्स के अंदर आपको एक चीज दिख रही होगी स्टैंड बाय। स्टैंड बाय जो है बाकी डिवाइसेस में भी मिलता है, बट ये जो फीचर है ये मिलेगा सिर्फ उन्हीं डिवाइसेस में जहां पे हमें ऑलवेज ऑन डिस्प्ले मिलता है, यानी कि iPhone 14 Pro, 14 Pro Max, 15 Pro and 15 Pro Max। तो अब एक नई सेटिंग आ गई है स्टैंड बाय के अंदर, तो वो है ये डिस्प्ले वाली सेटिंग। इसके अंदर चलते हैं। यहाँ पे अब आप जो डिस्प्ले है उसको कंप्लीटली ऑफ कर सकते हो। तो यहाँ पे तीन ऑप्शन है आपके पास, automatically, after 20 seconds and never. Automatically पे अगर आप सेट करते हो रात के टाइम पे जब आप सोने के लिए जाओगे तो आपका फोन जो है ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर लेगा, क्योंकि आपके रूम में अंधेरा होगा और जो स्क्रीन है उसको बिल्कुल ही बंद कर देगा। अगर आप ऑटोमेटिक पे रखते हो तो ऐसा होगा। अगर आप करते हो 20 सेकंड्स तो जब आपका फोन इनएक्टिव हो गया, आपने स्टैंड बाय मोड के ऊपर लगा दिया, तो 20 सेकंड्स के बाद जो डिस्प्ले है वो अपने आप ऑफ हो जाएगा। और अगर आप नेवर करते हो तो जो डिस्प्ले है वो ऑफ नहीं होगा। तो अब आपके ऊपर है आप कैसे रखना चाहते हो। मैं इसको ऑटोमेटिकली पे फॉर श्योर डालने वाला हूँ, क्योंकि मैं नहीं चाहता जब रात को मैं सो रहा हूँ तो स्टैंड बाय मोड चले। तो ये एक अच्छा फीचर है, बट ये फीचर मिलेगा सिर्फ उन्हीं फोन में जहां पे है ऑलवेज ऑन डिस्प्ले, जैसा मैंने पहले बताया। इसके बाद चलते हैं अब हम म्यूजिक ऐप के अंदर। एप्पल म्यूजिक जो है यहाँ पे काफी सारे नए फीचर्स आए हैं, जैसे अभी आप ऊपर ही देख रहे हो। अब आप यहाँ पे जो फेवरेट टैब रहता है, पहले हम सिर्फ सॉन्ग्स को फेवरेट की तरह सेट कर सकते थे, अब आप एल्बम प्लेलिस्ट जो है उनको भी फेवरेट सेट कर सकते हो। और उसके साथ ही अगर आप एक प्लेलिस्ट के अंदर हो तो जैसे ही वो प्लेलिस्ट खत्म होने वाली होगी आपको और ज्यादा जो सॉन्ग सजेशंस हैं उसी टाइप के वो दिखाने लग जाएगा आपका फोन। तो अब अगर हम एल्बम्स के अंदर चलते हैं, अब यहाँ से आप फिल्टर भी सेट कर सकते हो जहां से आप अपने फेवरेट जो एल्बम्स हैं उनको देख सकते हो। ये एक नई चीज आ गई है एप्पल म्यूजिक के अंदर। और एप्पल म्यूजिक के बाद अब हम बात कर लेते हैं, तो अब अगर आप आ जाते हो वॉलपेपर्स के अंदर, यहाँ पे आपको ये ऑप्शन दिखता है फोटो शफल वाला। अगर हम इसमें चलते हैं तो पहले हमारे पास कुछ इस तरीके का ऑप्शन रहते थे, बट अब यहाँ पे आप एक एल्बम को फोटो शफल पे यूज़ कर सकते हो। तो अगर एक एल्बम के अंदर बहुत सारी फोटोज़ आप चाहते हो वही शफल होती रहे आपके वॉलपेपर में, तो अब आप उसको भी यूज़ कर सकते हो। इसके अलावा यहाँ पे कुछ बग फिक्सेस हैं। अब यहाँ पे जो आपकी मैटर एक्सेसरीज होती है, मैटर एक नया स्टैंडर्ड है स्मार्ट डिवाइसेस का, तो अगर आपके पास मैटर एक्सेसरीज हैं तो वहाँ पे होम की का जो सपोर्ट है वो आपको मिल रहा है। I don't know ये इंडिया में अवेलेबल है या नहीं, बट अगर आप यूएस में हो तो आप इस फीचर का मजा ले सकते हो। इसके अलावा यहाँ पे जो स्क्रीन टाइम अपना फीचर रहता है ये सिंक नहीं कर रहा था डिफरेंट डिफरेंट डिवाइसेस में, तो उस चीज़ को एप्पल ने कर दिया है फिक्स। और एक चीज़ जो मुझे तो फेस करने को नहीं मिली बट काफी लोगों को फेस करने को मिल रही थी, वो ये कि अगर आप एक कॉल के ऊपर हो और आपको पीछे से किसी की कॉल आ रही है तो उनका कॉलर का नेम आपको नहीं शो हो रहा था, सिर्फ नंबर शो होता था, चाहे वो सेव्ड भी था आपकी फोन के अंदर। तो ये एक चीज थी, जैसे मान लीजिए आप किसी से फोन पे बात कर रहे हो, जिस बंदे की कॉल वेटिंग पे है आपको उसका नाम नहीं दिख रहा था, सिर्फ नंबर दिख रहा था। तो वो चीज को एप्पल ने कर दिया फिक्स iOS 17.1 के अंदर। इसके साथ ही यहाँ पे रिंगटोन्स की बात कर लेते हैं। रिंगटोन के अंदर जो कस्टम रिंगटोन्स हैं या जो आपने रिंगटोन्स परचेज की हुई हैं वो यहाँ पे शो नहीं हो रही थी, उसको भी एप्पल ने फिक्स कर दिया है। उसके अलावा यहाँ पे जो सिग्निफिकेंट लोकेशन की प्राइवेसी सेटिंग है, जब आप एक नई एप्पल वॉच को सेट कर रहे थे तो वहां पे वो ट्रांसफर नहीं हो रही थी, उस चीज को भी एप्पल ने कर दिया है फिक्स। ये काफी सारे बग फिक्सेस हैं। इसके अलावा भी यहाँ पे iPhone 14 एंड iPhone 15 सीरीज के अंदर जो क्रैश डिटेक्शन वाला फीचर मिलता है, अब उसको और भी ज्यादा ऑप्टिमाइज कर दिया है ताकि बेटर तरीके से वो जो फीचर है काम करे। और एक इशू आ रहा था जहां पे कुछ इस तरीके की स्क्रीन हो जा रही थी, तो इस चीज को भी एप्पल ने फिक्स कर दिया है iOS 17.1 के अंदर। और यही है सारा कुछ जो हमें मिल रहा है iOS 17.1 के अंदर। अब बात करते हैं कि आपको इंस्टॉल करना चाहिए या फिर नहीं। तो अगर आप ऑलरेडी iOS 17.0.3 के ऊपर हो तो I don't know क्यों आप नहीं करोगे। डेफिनेटली आपको अपडेट कर लेना चाहिए, काफी बड़ा अपडेट है, काफी सारे चेंजेस हैं, तो डेफिनेटली अपडेट करो। बट अगर आप वेट भी करना चाहते हो तो आप कर सकते हो, क्योंकि काफी लोग जो है वो डरे हुए हैं कि वो जो ग्रीन स्क्रीन वाला इशू हो रहा था आईफोन 13 में वो फिर से ना हो। तो अगर आपके पास iPhone 15 सीरीज है फिर तो डरने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि अभी तो ये वारंटी में है, तो आप बिंदास इसको इंस्टॉल कर सकते हो। बट अगर आप वेट करना चाहो तो आपकी मर्जी है, बट मुझे नहीं लगता आपको वेट करना चाहिए, आपको कर लेना चाहिए इंस्टॉल। और ये थी मेरी एक क्विक सी वीडियो। और यहाँ पे इस वीडियो के एंड में एक चीज़ बता देता हूँ, अगर यहाँ पे आपको ऑडियो थोड़ी सी अजीब लग रही है इस वीडियो में, इसलिए क्योंकि मैं एक नई लोकेशन में अभी आ गया हूँ, अपना स्टूडियो सेटअप कर रहा हूँ, तो यहाँ पे बहुत सारी एको है इस रूम के अंदर, क्योंकि अभी एक एम्प्टी रूम है और अभी सेटअप मेरा अच्छे तरीके से नहीं लगा है। तो I am really sorry अगर आपको वीडियो या ऑडियो में कोई भी खराबी दिखी, क्योंकि फटाफट से जैसे अपडेट आया मैं वीडियो बनाने लग गया, अभी सेटअप जो है वो पूरी तरीके से रेडी नहीं है, बट सून आपको एक नया सेटअप देखने को मिल जाएगा। और ये थी मेरी वीडियो, वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।